अब बात करते हैं कि मई में आपको क्या चीज़े नहीं करनी चाहिए हैं हम सबको पता होता कि गर्मियों में हमें क्या करना चाहिए बट बहुत तोगों को यह नहीं पता होता है कि गर्मियों में हमें खास तौर पर क्या नहीं करना चाहिए अपने गार्डन में नज़र डालते हैं, things not to do in May, माई आते ही आपको क्या बंद करना है, प्रॉपगेशन, किसी भी कटिंग को अब हम प्रॉपगेट नहीं करेंगे, जो प्रॉपगेशन करना था, वो अपने मार्च और इपरल में कर दिया, माई में बंद कर देंगे, जून में बंद कर देंगे कब स्टार्ट कर सकते हैं, 1st week of July में आप अपने हर पौधे की कटिंग को प्रॉपगेट कर सकते हैं, क्योंकि मौसम काफी धंडा हो जाता है, वो भी पहली बारिश के बाद, जल्द बारिशी में मत करिये, वन्ना कटिंग कर रेट जो है, काफी कम हो सकता है, अब आता है द है, प्लांट मर सकता है, और दूसरा, फंगस का भी अटाक आ सकता है, तेज दूप में फंगस का अटाक रोड़ा जादा होता है, इसलिए गर्मे में हम फ्रूनिंग या ट्रुमिंग प्रिफर नहीं करते हैं, ये सब करियेगा जुलाई में, तीसरा आता है कि हम अपने क्यों है, क्यों देना है, जो हमारे सारे पौधे लग चुके हैं, उनमें अल्रेडी पॉटिंग मिक्षर में हमने फोर्टिलाइजर मिलाया था, तो आप तो देनी की ज़रूत ही नहीं है, इतनी गर्मी में कोई फोर्टिलाइजर नहीं देता, जिसे गर्मी में हम तेल मिर् वो उसका भी लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हैं थोड़ा वेट कर लिजे जून एंड या जुलाई फोर्टिलाइजर अपने पौधों में दे सकते हैं तब तक पानी से काम चलाईए और चौता हमें क्या नहीं करना है किसी भी प्लांट की किसी भी पौधे की र यह हम करेंगे जुलाई फोर्स्ट वीक में या थोड़ा मौसम जब थोड़ा ठंडा हो जाए फिलाल इसको में इधर रख देती हैं यह ऐसे रहेगा चलेगा अगर हमने इसके रिपोर्टिंग करती और इसको काफी शौक लग गया कि किती तेज धूप पड़ रही है तो मा कुराने पौधे की रिपोर्टिंग का तो रिपोर्टिंग से बचे जुन एंड या जुलाई फर्स्ट वीक का इंतजार करें और मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं कि गर्मिया आते ही आपको अपना वाटरिंग स्केडियूल शेंज करना है यानि पहली चीज जो आपक अब सी तो नहीं मिस्टिंग करना है तो अगर शाम को मिस्टिंग करनी है तो साढ़े पांथ घ Tech Tech पर सकते हैं शुलाटूर करना गर्मियों के ताइम पर बहुत अच्छा लाता है काफी ये टेंटे a kennirm होजाता है अर चीजों का है फ्लस दूल दान मिट्टी पंग। इतने अगर हम बात करें तो वो भी हमें चेंज करना है गर्मी आते वक्त क्या कर सकते हैं सुबा अगर आप पानी देना पसंद करते हैं तो पांच से छे या चे से साथ उस बीच आप इने पानी दे सकते हैं उसके बाद मत दीजी क्योंकि बहुत तेस गरम होती फिर पूरे टाइम आपके जो पौदे हैं वो धूप में ही रहेंगे अगर आपके पास सुबह टाइम नहीं है और आप प्रिफर करते हैं कि शाम को वक्त पानी दे तो आप थाड़े पांच से लेकर साथ बजे तक आप शाम को पानी दे सकते हैं जादा रात में पानी मर दीजे कि कुछ- अगर पत्तियां उनकी गीली रह जाते हैं तो कि बात करें तो गुलाब में हमें किसी भी तरीके का कोई भी फर्टिलाइजर नहीं देना है कोई भी पेस्टिसाइड नहीं चुड़कना है और इसकी जितनी भी ब्रांशेज है प्रूनिंग या ट्रमिंग नहीं करनी है जो स उस पे हाथ भूमत लगाए बस इसमें पानी दीजे और एक प्रॉपर संलाइज इसे तेज दूप में भी रखेंगे तो इसकी पत्तियाना थोड़ी जल सकते हैं इसलिए ग्रीन नेट प्रिफर करती हूं रोज इसके लिए सबसे पहले हमें मैं मैं क्या करना चाहिए ग्री इसमें बहुत सारे पोसंटेज आते हैं या अपने हिसाब से ग्रीन लगाईए और अपने पौदों को तेज धूप से बचाईए ग्रीन अगर नहीं लगाएंगे तो क्या हो सकता है पत्ते आपकी जल सकते हैं प्लांट आपका मर सकता है जो ब्लूमिंग्स है यानि जो अपने फ्रूट वेजटेबल से आयां है उनका साइस भी छूटा हू सकता है और जल सकता है मैं मानती हुम साथ से आठ घंटे की धूप चाहिए होती एक फ्रूट ब्लांट को लेकिन जो छोटे पोड़े हैं उन्हें इतनी धूप नहीं चाहिए होती एक पुल्ली ग्रोन को भी साथ साथ घंडे की दूट चाहिए होती है तो इस बात का ध्यान रखें बेबी सापलिंग में तो उन्हें शेड में रखें और एक इंपोर्टन चीज जो मैं शेर करना चाहते हैं वाटरंग स्केडूल के बारे में वह यह है कि विंटर्स में काफी कम जो पौदे होते ह क्योंकि हम काफी पानी की जो फ्रिक्वेंसी है वह हम कम कर देते हैं लेकिन समर आते ही हम शायर डेली पानी डाल देते हैं दो बार पानी डाल देते हैं ठीक है जिनके आप तेज हुपा रहे हैं उन्हें दो बार भी पानी डालना पड़ सकता है एक बार पानी डालना पर वो अपना वाटरिंग स्केडियूल आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं लेकिन आपको क्या करना है जब भी पानी दीजिए उससे पहले आप अपने पौधों की मिट्टी जरूर चेक कर लीजिए चेक यो सोईल बिफोर वाटरिंग तो उससे क्या होगा मानने जागर आपके पौधे में नमी बनी है तो आपको उस पौधे में पानी डालने के जोरत नहीं है तो यह ती मेरी कुछ ट्प्स झोआपको मैं में करनी हैं और कुछ प्राइब बतायें जो करने हैं तो यह फटा-फट से कर लिजेगा यह करने से क्या होगा आपका जो हरा-फ़रा गार्टन है वो वैसे के वैसे ही मेंटेन रहेगा जादा पैस्ट नहीं आएंगे जादा सन बर्न नहीं होगा और आपके पौधे ऑवर वाटरिंग या अंडर वाटरिंग से कि डवाएं जाएं लुए नहीं प्रहत तेजगर्मी आते हैं जैसे अपना श्कार चेटीन करते हैं सेम वैसे हमें क्या करना है जब हम अपने पौधों को कीड़ों की दवाएं डालते है यानि पेस्टिसाइड चड़कते हैं तो उसका भी चेटियूल हमें चेंज करना है पेस्टिसाइड रखने का बेस्ट टाइम होता है हाँ सुभा होता है आइनो लेकिन तेज दूप में आप क्या करिए आप शाम को दीजे पेस्टिसाइड ताकि उनका असर धूप आते आते नेक्स दे थोड़ा सा कम हो जाए वर्ना क्या होता है अगर आप नॉर्मल नीम ओल पानी में मिला के डालेंगे ना तो कुछ हद तक कुछ पत्यां जो काफी कमजोर और कोमल होती है वो जल सकती है नीम ओल से भी जी हां तो आप धियान रखिए कि शाम को अपना और जैसे वाटरिंग स्केडियूल चेंज किया है वैसी अपना पेस्टिसाइड वादा स्केड करिए अच्छे से मिक्षर बनाइए और अपने वादो को दीचे पत्यों के उपर पत्यों के अंदर आवे के साथ बोल सकती हूं तीन दिन के अंदर ही अंदर मीली बग ओके डड़ा बाय बाय हो जाएगा आज की वीडियो में मैंने बताया था माई में आपको क्या चीज़ और अब सब्सक्राइब इस चानल बेल इकन दबाना मत पूटियका